आज हम जानेंगे कि आत्मा के साथ कर्म कैसे बंधते हैं, क्यों बंधते हैं और किन मूल कारणों से कर्म आत्मा से चिपकते हैं। तो अनादिकाल से आत्मा कर्मों के बंधन में बंधी चली आ रही है। ये शरीर, परिवार, धन, ऐश्वर्य, ये सब कर्म बंध के ही परिणाम है, चाहे वो बंध शुभ हो या अशुभ। तो jain आगम में कर्म बंध के मुख्य 5 कारण बताए गए हैं। पहला है मिथ्यात्व। मिथ्यात्व कर्म बंध का मूलभूत प्रथम कारण है। जो पदार्थ जैसा है उसे उससे विपरीत रूप में मानना या जानना मिथ्यात्व है। मिथ्यात्व के 10 और 25 प्रकार भी बताए गए हैं। तो पहला है छोड़ने योग्य को छोड़ने योग्य नहीं समझना या नहीं मानना। सर्वज्ञ भगवान की वाणी पर या TIRTHANKAR के शब्दों पर श्रद्धा न रखना। jain dharm में अश्रद्धा करना, अन्य धर्म पर श्रद्धा करना, कुदेव को अपना देव, कुगुरु को अपना गुरु और कुधर्म को अपना धर्म मानना, सुदेव, सुगुरु और सुधर्म को नहीं मानना, आदर करने योग्य को आदर करने योग्य नहीं समझना, 9 तत्व के स्वरूप को जैसा कहा है तीर्थंकरों ने वैसा नहीं मानना, अरिहंत भगवान की वाणी से कम अधिक या विपरीत श्रद्धा प्ररूपना करना। दूसरा कारण है अविरति या अव्रत। पाप त्याग की प्रतिज्ञा न करना अव्रत कहलाता है। यदि हमने हिंसा आदि पाप त्याग की प्रतिज्ञा नहीं की है तो हिंसा न करते हुए भी प्रतिपल हमें इसका दोष लगता रहेगा और हिंसा आदि पाप क्रियाओं का प्रति समय कर्म बंध होता रहेगा। जैसे यदि हम कोई मकान बंद करके बाहर चले जाएं किंतु इसका नोटिस म्युनिसिपैलिटी को नहीं दिया है तो नल, बिजली आदि का टैक्स सतत चालू रहेगा। उसी प्रकार पाप त्याग की प्रतिज्ञा नहीं की गई है तो हमारा पाप कर्म हमेशा चालू रहेगा और कर्म का भार बढ़ता रहेगा। जैसे व्रत नियम धारण न करना अव्रत है, विरति के भावों का अभाव होना अव्रत है, छोड़ने योग्य वस्तुओं को प्रत्याख्यान द्वारा नहीं छोड़ना अव्रत है। तीसरा कारण प्रमाद। ये कर्म बंध का तीसरा मूल कारण है। इंद्रिय आदि के विषयों में आसक्त बनना प्रमाद है। प्रमाद जीवों को संसार में परिभ्रमण कराता है और कर्म बंध का हेतु है। जैसे अयत्नापूर्वक प्रवृत्ति या कार्य करना प्रमाद है। कषाई से भरा प्रमत्त योग प्रमाद है। आत्मा को भूल जाना प्रमाद है। मद, विषय, कसाई, निद्रा और विकता ये 5 प्रकार के प्रमाद हैं।
छोड़ने योग्य को नहीं छोड़ना प्रमाद है और करने योग्य को नहीं करना भी प्रमाद है। चौथा कारण है कषाय। ये कर्म बंध का मूल कारण है। जिससे संसार की प्राप्ति हो वो कषाय है। जिसके द्वारा संसार में भव भ्रमण यानी जन्म मरण की वृद्धि हो वो कसाई है। संसार रूपी वृक्ष का जो सिंचन करता है वो कसाई है। अग्नि रूपी भावों से आत्मा को जो जलाता है वो कषाई है। क्रोध, मान, माया और लोभ ये चार कसाई है। मूल रूप से देखा जाए तो राग और द्वेष ये दो मूल कषाई है। राग के भेद में माया और लोभ और द्वेष के भेद में क्रोध और मान आते हैं। पांचवा कारण है योग। ये कर्म बंध का पांचवा मूल कारण है। यानी मन, वचन और काया की प्रवृत्ति से आत्म प्रदेशों में जो कंपन होता है उसे भाव योग कहते हैं। मन, वचन और काया की प्रवृत्ति को द्रव्य योग कहते हैं। मन, वचन और काया की शुभ प्रवृत्ति को शुभ योग और अशुभ प्रवृत्ति को अशुभ योग कहते हैं। तो ये तीनों योग की प्रवृत्ति ही क्रिया है जो कर्मों के आने का द्वार है, आश्रव है। क्रिया से कर्म अस्तित्व में आते हैं और हर क्रिया की कोई न कोई प्रतिक्रिया होती है और वो प्रतिक्रिया ही कर्म है। व्यक्ति की जैसी क्रिया होगी वैसा ही कर्म होगा। यद्यपि शुभ और अशुभ योग कर्मों के आगमन का द्वार है, इनसे कर्म आते अवश्य है, परंतु केवल योगों की प्रवृत्ति से उनका आत्म प्रदेशों से बंध नहीं होता। बंध तभी होता है जब योग के साथ कषाय या राग द्वेष परिणाम मिल जाए। इसलिए कषाय को ही कर्म बंध का मूल कारण कह सकते हैं। अब जानते हैं कि कर्मों से छुटकारा पाने के उपाय क्या है। तो जब तक आश्रव का द्वार खुला रहेगा तब तक कर्म का प्रवाह आता रहेगा। व्यक्ति पूर्वबद्ध कर्मों का फल भोग कर उसे आत्म प्रदेशों से अलग करने के साथ ही राग द्वेष के कारण नए कर्मों को बांध लेता है। इसलिए बंध से मुक्त होने के लिए सर्वप्रथम आश्रव का निरोध करना आवश्यक है। कर्मों के आगमन को रोकना संवर कहलाता है। मिथ्यात्व आदि 5 आश्रव है और सम्यक्त्व, व्रत, अप्रमाद, अकषाय और शुभ योग संवर है। संवर का अर्थ है संयम। संयम पूर्वक जीवन जीने से आश्रवों को रोका जा सकता है। आत्मा शुद्ध और निर्मल बन जाती है। इसलिए संवर मोक्ष का कारण भी है। अब जानते हैं 5 प्रकार प्रकार के संवर के बारे में। पहला है सम्यक्त्व संवर, यानी तत्वों के ऊपर यथार्थ श्रद्धा रखना सम्यक्त्व है, अर्थात जिस तत्व का जैसा स्वरूप है उसके अनुरूप उस पर श्रद्धा रखना और उसे उस रूप में जानना। दूसरा है विरति या व्रत संवर, यानी पदार्थों को भोगने की लालसा का त्याग, प्रत्याख्यान करना, प्राणातिपात आदि पाप व्यापार से निवृत्त होना विरति है या प्रत्याख्यान है। तीसरा है अप्रमाद, यानी मद, विषय, कसाई, निद्रा और विकता, इन 5 प्रमाद स्थानों का त्याग करना और अप्रमत्त भाव से रहना अप्रमाद संवर है। चौथा है अकषाई संवर, यानी क्रोध, मान, माया, लोभ, इन चारों कषायों का त्याग करके क्षमा, मार्दव, आर्जव और शौच यानी निर्लेपता का सेवन करना अकषाय है। पांचवा है अयोग, यानी मन, वचन, काया के व्यापारों का निरोध करना या रोकना अयोग है। निश्चय दृष्टि से योग निरोध ही संवर है, परंतु व्यवहार दृष्टि से शुभ योग भी संवर माना जाता है। राग द्वेषात्मक या कषायात्मक वृत्ति प्रवृत्ति ही कर्मबंध की हेतुभूत क्रिया है। जब साधक 5 आश्रवों का निरोध करके पंच संवर रूप साधना में स्थित होता है, तब वो नवीन कर्मों का बंध नहीं करता और कर्म बंध की परंपरा को वहीं पर रोक देता है। संवर की साधना से कर्म प्रवाह रुक जाता है और फिर निर्जरा की साधना से पहले बंधे हुए कर्म क्षय हो जाते हैं। निर्जरा के लिए सबसे महत्वपूर्ण साधन तपस्या को बताया गया है। जिस प्रकार सोने पर लगे हुए मैल को दूर करने के लिए उसे अग्नि में डालकर तपाकर शुद्ध किया जाता है, उसी प्रकार तप की अग्नि के द्वारा कर्म मल को जलाकर नष्ट किया जाता है। तो इस प्रकार तप साधना से करोड़ों भवों के संचित पूर्वबद्ध कर्मों का क्षय होता है और आत्मा सिद्ध, बुद्ध और मुक्त हो जाती है। तो ये थी कर्म बंध से संबंधित संक्षिप्त जानकारी। आज का प्रश्न है, किस गुणस्थान को अपूर्वकरण भी कहते हैं? कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।